नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। एक January नए साल के दिन इसे लाना न भूलना, जन्म जन्मांतर की गरीबी मिट जाएगी।
आगे आपकी मर्जी। दोस्तों 2023 में जो नया साल पड़ रहा है, बहुत ही दुर्लभ है, क्योंकि इस दिन भगवान सूर्यदेव के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने का सबसे अच्छा दिन है, क्योंकि इस दिन रविवार पड़ रहा है। रविवार भगवान सूर्य को समर्पित है, साथ ही साथ ये रविवार के दिन नए साल आना लक्ष्मी माँ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि माता लक्ष्मी जी की कृपा नए साल के दिन ज़रूर प्राप्त होती है। तो इस दिन भगवान गणेश जी, माता लक्ष्मी जी और भगवान कुबेर कई सारे दिव्य शक्तियों का यानी आशीर्वाद प्राप्त होगा। धन प्राप्त करने का सबसे अच्छा समय है ये, और ये समय बड़े मुश्किल से मिलता है, क्योंकि इस बार 2023 का जो नया साल है कई दिव्य और दुर्लभ शुभ संयोग लेकर आया है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे चीज़ों के बारे में बताऊंगा जिनको अगर आप अपने घर में रखते हैं नए साल के दिन, आज के दिन घर में स्थापित करते हैं, नए साल के दिन किसी भी टाइम लेकर आ सकते हैं। यदि ला करके पूजा स्थान में पूजा करने के बाद अगर धन पेटी में रखेंगे तो आपका घर हमेशा अन्य धन से भरा रहेगा। इस वीडियो में विस्तार से बताऊंगा। आज मैं आपको कुछ ऐसे चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो कि माँ लक्ष्मी जी को आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार के अच्छी अच्छी जानकारी आपको सीखने को मिले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर के आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। पहले नंबर पर आता है तांबे का कमल में बैठी हुई मूर्ति। जी हाँ, तांबे के कमल में बैठी हुई मूर्ति माता लक्ष्मी जी की, यानी जिस मूर्ति में माता लक्ष्मी जी बैठी हों, साथ में अगर गणेश भगवान भी बैठे हों तो सोने पे सुहागा। इसे आपको धन यानी कि नए साल के दिन लेकर के आना है और अपने धन पे, धन के स्थान पे या पेटी के, जहां धन पेटी रखते हैं, अलमारी रखते हैं या फिर पूजा स्थान पर आप लाकर स्थापित कर दें। यानी कि तांबे का अगर नहीं मिलता तो चांदी का भी आप लेकर आएँ। चांदी का जो भगवान गणेश और माता लक्ष्मी जी की बैठी हुई मुद्रा में मूर्ति होती है वो जरूर लेकर आएँ। यथासंभव सामर्थ्य के अनुसार आप लेकर आएँ। माँ लक्ष्मी जी हमेशा आपके घर में अन्न धन की बढ़ोतरी करती रहेंगी, हमेशा आपका घर धन से भरा रहेगा। अब अगली चीज़ है मिट्टी का कलश। मिट्टी का कलश आप लेकर आएँ और अपने घर में चावल भर करके आप उसमें एक रुपए का सिक्का और एक हल्दी की गांठ डाल करके आपको ढक्कन लगा देना है। फिर किसी भी योग्य ब्राह्मण को आपको दे देना है और अगर नहीं दे सकते तो उसे आप हमेशा अपने उत्तर दिशा में घर की ओर रखें, स्थापित करें, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। अगली चीज़ है दोस्तों केले के जड़। केले के जड़ को अगर आप नए साल के दिन लेकर आते हैं, नए साल के दिन अगर आप केले के जड़ लेकर आए अपने घर पे, तो कभी भी आपके घर से धन की कमी नहीं होगी, धन हमेशा बढ़ता चला जाएगा।
नए साल के दिन क्या करें कि आप सूर्य उदय होते ही आप नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। माता लक्ष्मी जी का जाप करते हुए, माता लक्ष्मी जी का स्मरण करते हुए केले के पेड़ के पास जाएँ। केले की जड़ आप चार अंगुल तक ज़रूर ले लें। चार अंगुल तक जड़ आप खोद कर ले लें और उसमें वहीं पर हल्दी थोड़ा सा लगा दें, थोड़ा सा उसे गंगा जल से सींच दें और वहाँ वहीं पर आप यानी गुड़ घी का थोड़ा सा भोग लगा दें और फिर आप उसमें थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल उसमें छिड़क दें और थोड़े से किशमिश छिड़क दें और फिर आप उस जड़ को लेकर आइए और आप केले की जड़ को लेकर आने के बाद आप इसे पूजा स्थान पर रख दीजिए। फिर आप इस केले की जड़ की पूजा करिए, माता लक्ष्मी जी का स्मरण करिए, भगवान विष्णु जी का स्मरण करिए। दोस्तों, नए साल के दिन केले की जड़ लाने से जन्म जन्मांतर की गरीबी को मिटा देता है। कई जन्मों की गरीबी छूमंतर हो जाती है, अचानक धन मिलने लगते हैं। फिर इसे आप पीले कपड़े में लपेट करके, केले के जड़ को पीले कपड़े में लपेट करके आप इसे धन के स्थान पर रख दें, धन पेटी पे रख दें, अलमारी पे रख दें, कभी धन खत्म नहीं होगा। कई जन्मों की गरीबी, जन्म जन्मांतर की गरीबी मिटेगी। तो दोस्तों, यानी कि आपको केले की जड़ जरूर लेकर आना है नए साल के दिन। केले के जड़ बहुत ही दुर्लभ और बहुत ही धन खींचने वाला माना गया है। अचानक धन मिलता है, कर्ज का भार उतर जाता है। अगली चीज़ है, आपको लाना है सफलता अगर चाहिए, हर दम यानी पैसा चाहिए आपको, तो आप क्या करें कि देवी माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए कौड़ी जरूर लेकर आएँ। बाजार से आप इसे खरीद करके लेकर आएँ, माँ लक्ष्मी को अर्पित कर दें। लक्ष्मी जी बहुत प्रसन्न होती हैं, साथ ही साथ कुबेर जी भी प्रसन्न होते हैं। नए साल के दिन आप केले के पेड़ पर हल्दी का टीका लगाइए, क्योंकि इससे आपको बहुत ही शुभ माना जाता है। लक्ष्मी जी दिव्य शक्ति कृपा प्राप्त करने का अच्छा समय है। इस दिन बेलपत्र की भी पूजा जरूर करिए, लेकिन केले के जड़ जरूर लेकर आइए। और आप केले के जड़ को, जैसा कि हमने कहा कि पीले कपड़े में लपेट करके आप अपने धन के स्थान पर रख दें, या फिर आप क्या करें कि बेल वृक्ष पर भी आप यानी कि एक लाल कपड़ा बांध दें और माता लक्ष्मी के स्मरण करें। एक लाल कपड़ा तुलसी के पौधे पर अगर बांधा जाए तो जीवन में चल रही परेशानियां, मुकदमेबाजी या फिर जीवन में आपको लक्ष्मी से संबंधित परेशानी, हर प्रकार की परेशानी दूर होती है। लक्ष्मी चरण पादुका हो सके तो आप नए साल के दिन जरूर लेकर आएँ। नए साल के दिन अगर आप लक्ष्मी पादुका चरण लेकर आते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है, धन की बढ़ोतरी होती है। आइए जानते हैं ऐसे कौन से जड़ हैं जिसे घर में ला करके स्थापित करने से हमारे घर में अन्न धन से भरे रहते हैं। तो आपको पहली जड़ हमने बताया कि केले का जड़ आपको जरूर लेकर आना है। दूसरा आपको लेकर आना है सीताफल के जड़। ये दोनों जड़ ऐसे हैं जिसे आप अपने घर में लाकर स्थापित किया जाए तो सारा घर अन्न धन से भरा रहता है, क्योंकि केले के पेड़ में भगवान विष्णु जी का स्वरूप है और सीताफल में माता लक्ष्मी जी का स्वरूप है। तो केले की जड़ जरूर लेकर आएँ, सीताफल की भी जरूर जरूर जड़ लेकर आएँ।
इससे धन गंगा यानी कि गंगा नदी की तरह भी जैसे बहती है, उसी तरह से धन बहकर आता है आपके घर में। तो गंगा जल से इन्हें धो लें अच्छी तरह से और इन्हें कपड़े में लपेट करके धन के स्थान पर रख दे, धन कभी खत्म नहीं होगा और धन हमेशा आपके घर में भरा रहेगा। लक्ष्मी जी सारी उम्र आप पर अपनी कृपा बनाए रखेंगी। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी और पसंद आए तो आप माता लक्ष्मी जी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, आपको लगता है कि नए साल में माता लक्ष्मी आपके घर में पधारें, तो कमेंट में लिखेगा माँ लक्ष्मी जी आपका स्वागत है हमारे घर में। और दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।